पुरानों के अनुसार यह दिन बुद्वार का था इसे कारण से बुद्वार गनेश जी का प्रिये दिख माना जाता है सबसे आश्चरी की बात यह है कि इस वर्स वी गनेश चतूर्थी बुद्वार के दिन ही आ रहा है यह संयोग कई परसों के बाद आता है इसलिए इस दिन गनेश जी की पूजा करने से बिक्टि को भगवान गनेश जी की विशेज किर्पा प्राप्त होती है इस वर्स गनेश चतूर्थी 31 अगस्त 2022 को बुद्वार के दिन मनाय जाएगा इस दिन गनेश जी की घरघर में तापना की जाएती है संकटों का नास करने वाले गनेश जी रिद्धी सिद्धी के स्वामी है इनकी पूजा करने वाले मनुष्य को सभी प्रकार की सुख्यस्वरे प्राप्त होती है गनेश जी को प्रथम पुच्य होने का वर्दान सभी देवी दिवताओं ने दिया है इसी दिए कोई भी सुखकारी अथवा पूजा से पहले भगवान गनेश जी की पूजा का पिधान है जो भी मनुष्य मन में सच्छे सर्दा रखकर गनेश जी की पूजा करता है उसके हर मनुकामना पूर्ण होती है किंतु दोस्तो हमारे सास्तरों में ऐसी वस्तुओं के बारे में बताया गया है जो गनेश जी को बिलकुल भी प्रिये नहीं है या चीजे गनेश जी पर चढ़ाने से गनेश जी रुष्ठ हो जाती है और जो विग्दी गनेश जी को नाराज करता है उसके सभी कारियों में विख्ण निर्मत होती है इसलिए गनेश जी की पूझा के दौरान आप यह साउधानी अवस्य परते आईए जान लेते हैं गनेश जी की पूझा में कौन सी वस्तूओं को वर्चित माना गया है दोस्तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सस्क्राइब चरूर करें कमेंट में जैसरी गनेश अवस्य लिखें और साथ ही वीडियो को लाइक करना न भूले सबसे पहली चीज है खंडित अक्षत दोस्तो गनेश जी की पूझा में अक्षत यानी चावल अर्पित किये जाती हैं इसलिए अक्षत अर्पित करते समय इस बात का ध्यान रखे कि ये टूटे हुए ना हो अक्षत को गनेश जी पर अर्पित करने से पहले थोरा खीला करके चड़ाएं क्योंकि भगवान गनेश का एक दाट तूटा हुआ है इसलिए गीले चावल ग्रहन करना उनके लिए सहज होता है गनपती को अक्षत अर्पित करने वाले प्यक्ती को गनेश जी धन समपती पर दान करती है उसे कभी दरित्ता का सामना नहीं करना परता है दूसरी चीज है तूसी के पत्रे भगवान स्री गनेश की पूजा में धूल करवी तूसी पत्र का इस्तिमाल ना करे पौरानिक कदथाओ के अनुसार गनेश जी ने तूसी जी का बिवा प्रस्ताव ठुकरा दिया था बिवा प्रस्ताव ठुकराने पर तुलसी ने नराज होकर गनेश जी को यह सराप दिया कि उनके एक नहीं बलकी दो बिवा होंगे इस पर स्री गनेश जी भी तुलसी को सराप दे दिया कि तुम्हारा बिवा एक असुर से होगा और उनकी पूजा में कभी तुलसी का पर्योग नहीं किया जाएगा इसी कारण से गनेश जी की पूजा में तुलसी पत्र का पर्योग फर्जित है तीसरी चीज है केत्की के फूल गनेश जी को सफेद फूल या केत्की के फूल भूल कर भी अर्पित ना गरी पौरानी कथ्याओं के अनुसार भगवान स्यू को केत्की के फूल पसंद नहीं है मन्याता है कि अपने पिता का मान रखने के लिए उन्होंने केत्की के फूल को अपनी पूजा से वर्जित किया था चौथी चीज है सफेद रैंकी चीज है गनेश जी की पूजा में सफेद वस्त्रे, सफेद जन्यू और सफेद चंदन ना चड़ाएं पौरानी कथाओं के अनुसार चंदर्मा ने गनेश जी का उपहास किया था इसलिए गनेश जी ने चंदर्मा को स्राप दिया था सफेद रंग के फूल का समन्द चंदर्मा से होने के कारण गनेश जी को सफेद फूल भी अर्पित नहीं किये जाते आईए अब जान लेते हैं गनेश जी को कौन सी चीजे चढ़ानी से धन संपती की प्राप्ती होती है सबसे पहली चीज है धुर्वा जिस तरह भगवान सीव सिर्फ जल और बेलपत्र से ही प्रसन्य हो जाते हैं कुछ वैसे ही गनपती पूजा में धुर्वा चढ़ाने से ही विप्रसन्य होकर अपने भक्तों को सुख समृत्ती का आजिरबात देते हैं गनपती को धुर्वा चढ़ाते समय हमेशा उसका उपरी हिस्सा लेना चाहिए और उन्हें 21 डाट की डुर्वा अर्पित करें दूसरी चीज है मोदक गनपती की पूजा में मोदक का प्रसाद चरूर चढ़ाएं मोदक के प्रसाद से प्रसन्य होकर गनपती अपनी सादकों का चीवन विठास से भर देती हैं मोदक उपलब्द ना होने पर आप गनपती को पूज़े का लड़ू चाहा सकते हैं तीसरी चीज है केले का फल सनातन प्रमपरा में केले का पेर और उसका फल बहुत महत्व रखता है केले के पेर की जहां पूजा की जाती है वहीं उसके फल की बगर गनेश जी की पूजा अधूरी माने जाती है यदि आप गनपती को सिग्र प्रसन्य कहना चाहती हैं तो प्रसाद में केला चहरुड चढ़ाएं चौती चीज है सिंदूर गनपती की प्रिये चीजों में सिंदूर भी सामिल है गनेश जी की पूजा से चुरे तमाम उपायों में अक्सर इसका पर्योग किया जाता है सिंदूर को सुपरदात माना गया है जिसके परियोग से घर में किसी भी प्रकार की नकरात्म कुर्जा का प्रवेस नहीं होता है इसी सिंदूर को जब गनपती को चड़ाया जाता है तो वे प्रसन्य होकर अपने फक्तों की तरी मनुकामनाएं पूरी करती है पांचवी चीज है अक्षत गनपती की पूजा में अक्षत का परियोग चरूर करें अक्षत को अर्पित करने से पहले उसे पानी में ठोली और मों करने साय नमा इस मंत्र का जाब करी ध्यान रहे कि गनेश जी को कभी सूखी अक्षत ना चढ़ाएं छटी चीज है गेंदी का फूल गनपती की पूजा में गेंदी का फूल जरूर चढ़ाएं क्योंकि गनपती को यह फूल बहुत प्रिये है यदि गेंदी का फूल ना मिले तो पिले रेंग का फूल चढ़ाएं तो दोस्तो इस प्रकार से आप गनेश चतुर्थी के दिन गनेश जी की पूजा अवस्य करें गनेश जी आपकी हर मनुकामना अवस्य पोर्ण करेंगे उमीद है कि आपको यह जनकारी अच्छी लगी हो वीडियो जो वीडियो को लाइक करें और कोमेंट बॉक्स में जैसी गनेश लिखे और हमारी चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद दोस्तो